गोवा में 28 मार्च को शपत ग्रहन समारो होगा जिसमें प्रमोध सावंत एक बार फिर मुख्यमंतरी पद्य की शपत लेंगे उनके शपत ग्रहन समारो में पीम नरेंद्र मोधी भी शामिल होगे सोमवार को गोवा में प्रमूद सावंद को सर्वसम्मती से भारती जनता पार्टी विधायक दल का नेता चुना गया था इसके तुरंत बाद सत्तारूंदल ने मजीपी के दो विधायक और तीन निर्दली विधायकों के समर्थन के साथ नई सरकार बनाने का दावा पेश किया जौदा फरवरी को हुए चुनाओ में भाजपा ने 40 सदस्ती विधान सभा में बहुमत से सिर्फ एक सीट कम जीती थी आपको बता दे कुल बी सीटे जीती थी भाजपा ने गोवा की सबसे पुरानी शेत्री पार्टी मजीपी और तीन निर्दली विधायकों के समर्थन पत्र से राजपाल पी एस श्रीधरन पिल्लाई को पत्र सौपा जिन्होंने सावंत को अगली सरकार बनाने के लिए नियोता दिया अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सबस्क्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का आपडेट आप तक पहुँचे तुरन आप हमें स्टार ट्विटर और फेस्बुक प बाइज करें पाश्थ